चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री प्राणनाथ, सखी जीवन हमारा ए, सखी जीवन हमारा ए। श्री महामती कहे ए मोमिनो, भया चर्चा का बखत, अब तुम सुनियो चित दे। लाल आगे आए बैठे इन तखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। महामती कहे ए मोमिनो, ए औरंगाबाद की बीतक, अब आकोट की कहो, जो बीतक है बुजरक, जो बीतक है बुजरक, अब तुम सुनियो साथ जी। धामधनी अक्षरातीत बीतक साहेब के घटनाक्रम का वर्णन करवा रहे हैं। कल के घटनाक्रमों को जोड़ते हुए कल हमने पूर्ण औरंगाबाद का ही प्रसंग लिया। सबसे प्रथम हमने मुकुंद दासी के प्रसंग को देखा, तो उस प्रसंग के माध्यम से क्या सिखापन दी, क्या प्रबोध दिया। श्री जी की आज्ञा, श्री जी का आदेश सिरोधार्य करके मुकुंद दासी संदेश देने के लिए औरंगाबाद भावसी हाड़ा के वहाँ पहुँचे और कितने कष्ट सहन किए। उस प्रसंग से ये प्रबोध लेना है कि हम सबका कर्तव्य बनता, हम सबकी फर्ज है हमको भी तारतम ज्ञान की वाणी की थोड़ी भी कुछ सुगंधी मिले, हम दूसरे को बताते रहे। और चाहे कितना भी कष्ट आए, लेकिन आकिन न छूटे सुहागनी जो पड़े कोट विघन। हम सब सुंदर साथ का कर्तव्य बनता है कि चाहे कितने भी कष्ट आए, लेकिन जागनी कार्य के लिए बस एक राज्य का आदेश सिरोधार्य करके किसी और की नहीं देखना है। महामती कहे पीछा ना देखिए ना किसी की परवाह, एक धाम हृदय में लेके उड़ाई दीजिए अरवाह। इस प्रसंग के बाद हमने अवल खान, जहान मोहम्मद मिहिन खान, जो पठान जगे और जहान मोहम्मद के माध्यम से हमने क्या सीख ली, उसके अंदर परमधाम का अंकुर था। और जब आगे श्री जी ने कब्र से मुर्दा कैसे खड़े हो गए ये समझाया तो पूर्ण रूप से वो समर्पित हो गए। वैसे अवल खान, मिहिन खान, कई पठान लोग हमारे साथ जुड़ते हैं, Nijanand संप्रदाय में शामिल होते हैं। और उसके बाद बावसी हाड़ा का देहांत हो जाता है, क्योंकि उसने जल्द कर दी बस दर्शन के लिए। उसी के अंदर अटूट निष्ठा, श्रद्धा भी थी, प्रेम भी था। श्री जी के पास जिद की कि मेरे को दर्शन कराओ, तो वो श्री जी ने दर्शन करवाया, लेकिन वो परमधाम का तो सुख नहीं ले पाए। अखंड योग माया ब्रह्मांड की सुगंधी पाई, वहाँ की लीला का दर्शन किया, अपना तन छूट गया। वहाँ चार महीने तक जागनी कार्य चालू रहा। और उसके बाद जब उस गद्दी पर फतेह मोहम्मद ने कब्जा कर लिया, और उसके बाद जब सब पठान लोग श्री जी और सुंदर साथ पर, सुंदर साथ के सामने लड़ने के लिए तैयार हुए, और अंतिम हमने देखा कि श्री जी फतुल्लाह के मोहल्ले के पास ही एक मौलवी के द्वारा कुरान की टीका हिंदी में करवा रहे थे, अनुवाद करवा रहे थे। और वहाँ जब जहान मोहम्मद पहुँचते, संदेश देते हैं कि अरे ये तो फत्तू अल्लाह का मोहल्ला है, और धाम धनी ने कैसे सब सुंदर साथ को अपनी मेहर तले, अपनी नज़र तले रखा और वहाँ से सब सुंदर साथ की रक्षा की धाम धनी ने, और वहाँ से सब निकल गए। तो राज जी हमारे पर कैसे पल पल मेहर बरसाते हैं। नज़र से न काड़ी मुझे अवल से आज दिन, क्यों कर कहूँ मेहर महबूब की जो करत ऊपर मोमिन। इतना नहीं, आगे बताया कि ए सुख शब्दातीत के क्यों कर आवे जुबान, बाले से बुढ़ापे लग मेरे सिर पर खड़े सुभान। सुंदर सा जी धाम धनी ने परम धाम से जब हम ब्रज में आए ने, तब से लेकर आज दिन तक नहीं, अभी इस घड़ी तक राज्य ने अपनी मेहर तले, अपनी कबाई तले कैसे अपने चरणों में रखा है। पल पल राज्य की मेहर हमारे पर बरस रही है, लेकिन हम जाहिरी मेहर की ओर देखते हैं ना, बातूनी मेहर जो हमारे पर बरस रही है और धाम धनी ने हमने हमको कैसे सुरक्षित रखा है, इधर की ओर हमारी दृष्टि जाए तभी तो पता चले कि राज्य हमारे पर पल पल दम दम हमारे पर मेहर बरसाते रहते हैं। तो ऐसे हमारे धाम धनी हम जब से व्रज में आए तब से लेकर आज दिन तक हमारे पर जो मेहर बरसाई, तो उसी के बदले हमारी आत्मा की ओर से धनी के चरणों में उस धनी की पहचान के बाद, इस स्वरूप की पहचान के बाद, Prannath प्रियतम की पहचान के बाद हमारी ओर से क्या होना चाहिए रूह का, तो हम धाम धनी को पल पल धन्यवाद, पल पल आभार, शुक्राना, शुक्रिया मनाते हुए ये आकोट के अंदर धामधनी अक्षरातीत श्री लालदास जी महाराज के धाम दिल में बैठकर अभी आकोट के शुक्राने की ओर हमको इस लीला की ओर, घटनाक्रमों की ओर ले जा रहे हैं। अब तुम सुनियो साथ जी, शुक्राना करो याद। जब हम दिल्ली, उदयपुर, मंदसौर, उसके बाद औरंगाबाद, सब स्थानों में मोमिन सुंदर साथ पर जो कष्ट पड़े, जो दुखों का सामना करना पड़ा, उसी समय कई सुंदर साथ के मन विचलित हो गए थे। तो धामधनी ने क्या किया, सब सुंदर साथ के दिल का मनोबल बढ़ाने के लिए और सबको एकजुट रहने के लिए, इतना नहीं, धामधनी ने सांत्वना देते हुए जो मन विचलित हो गया था ने, देते हुए जो एक ये शुक्राना व्यक्त किया है, और उसी के अंदर सब सुंदर साथ ने भी एक स्वर में क्या बोला कि हे धामधनी, आपकी पल पल मेहर हमारे पर ब्रज से लेकर अभी तक बरस रही, पहले से ही बरस रही है। और पहली चौपाई में बताया कि अब तुम सुनियो साथ जी, हे सुंदर साथ जी, मैं इस प्रसंग का, किस प्रसंग का, आकोट का घटनाक्रम वर्णन करने जा रहा हूँ, तुम ध्यान से सुनिए। क्या कि सुंदर साथ ने अपनी ओर से क्या धन्यवाद की भावना की और हमारे पर क्या बाती नहीं मेहर बरस रही है। दो मेहर देखत खेल में लोक देखे ऊपर का जहूर, जाय अंदर मेहर कछु नहीं आखिर होत अक्षय दूर। यहाँ धामधनी पहले हमारे पर बातूनी मेहर क्या बरसा रहे हैं। तो बातूनी मेहर इस संसार में, इस संसार में आज दिन तक Veda हो या कतेब को लेकर कई ज्ञानी जन, कई मनीषी, कई संत तपस्वी लोगों ने एक परब्रह्म को खोजने का प्रयास किया, लेकिन सब शून्य निराकार तक सीमित रह गए, उससे आगे नहीं जा पाए, अपनी खोज में असफल रहे। ये नहीं, आगे इस ब्रह्मांड के त्रिगुण त्रिदेव ब्रह्मा विष्णु महेश भी खोजते खोजते थक गए और खोजने का बोझ भी अपने सिर पर ढोते रहे, लेकिन वो भी एक परम तत्व परमात्मा का धाम किस दिशा में है वो नहीं जान पाए। तो ये परब्रह्म परमात्मा कैसा है, उसकी लीला धाम स्वरूप कैसा है, ये कैसे जान पाते। यहाँ धामधनी कीर्तन ग्रंथ के प्रकरण के माध्यम से बताया, बिंद में सींध समाया रे साधो, बिंद में सींध समाया, बिंद में सींध समाया रे साधो, बिंद में सींध समाया। त्रिगुण स्वरूप खोजत भये विस्मय, त्रिगुण स्वरूप खोजत भये विस्मय, अलख कीने न लखाया रे साधो, बिंद में सीध समाया। यहाँ धामधनी ने क्या बताया? त्रिगुण स्वरूप ब्रह्मा विष्णु महेश भी खोजते खोजते विस्मय मतलब आश्चर्यचकित के अरे इस सृष्टि बन, बनी तब से लेकर अब तक कोई इस धाम को नहीं जान पाया। अलख सबने क्या कह दिया, खोजने के लिए तो आगे गए लेकिन न इति न इति। और आगे बताया कि और जो कोई खोजत ले तिनके सुकन, और ब्रह्मा विष्णु महेश के जो शास्त्र को लेकर जो भी ज्ञान था उसका आधार लेकर कई ऋषि मुनियों ने भी खोजने का, कई तपस्वी जनों ने भी खोजने का प्रयास किया, लेकिन वो भी असफल रहे, प्राप्त नहीं कर पाए क्योंकि दिशा भी नहीं मिली। तो ब्रह्मा विष्णु महेश को दिशा नहीं मिली तो उनके अनुयायी इस संसार में जो और संपूर्ण जीव है आज अलग-अलग मत पंथों में त्रिगुण को परम तत्व परमात्मा मानकर पूज रहे हैं, उसको तो पता ही नहीं कि त्रिदेवों से आगे कुछ है, तो ऐसे कैसे उसको पता चलता। इसलिए धामधनी ने इस किरणतन के माध्यम से बताया, वेग Veda अगम कहे उलटे पीछे, Veda अगम कहे उलटे पीछे, नेत नेत कर गाया, खबर न पड़ी बिंद कहाँ थे उपजिया, खबर न पड़ी बिंद कहाँ थे उपजिया, तो नाम निगम धराया रे साधो, बिंद में सीध समाया, बिंद में सीध समाया रे साधो, बिंद में सीध समाया। धामधनी ने क्या बताया इस चौपाई के माध्यम से? Veda अगम के उल्टे पीछे। वैसे तो Veda में न इति न इति शब्द नहीं है, उपनिषदों का ये कथन है, लेकिन Veda की रुचाएं खोजने का प्रयास किया और आगे क्या कह दिया, सुगंधी नहीं मिली, बोल दिया कि न इति न इति, आगे तो कुछ है लेकिन उसकी गम, उसकी शुद्धि नहीं पड़ती है।
खबर न पड़ी बिंद कहाँ थे उपजिया। मतलब ये सृष्टि रचना का मूल कारण क्या है, कहाँ से ये सृष्टि रचना हुई, ये भी मूल भी नहीं जान पाए कि Veda अगम के उल्टे पीछे नेत नेत कर गाया, खबर न पड़ी बिंद कहाँ थे उपजिया। तो नाम निगम धराया, इसलिए उसने निगम कह के वहाँ से वापस लौट गए। और आगे धामधनी ने बताया कि जो तिनकी खोज से मकसूद न होवे तीन। तो आगे हमने ये जो अभी तीन चार चौपाइयों के माध्यम से देखा कि कई मनीषी जिन तपस्वी जन, कई त्रिदेवों ने ये खोज करने का प्रयास किया, वो नहीं पा पाए, दिशा भी नहीं पा पाए, मिली नहीं कि किस दिशा में ये अखंड धाम परम धाम योग माया ब्रह्मांड है। तो यहाँ राजी ने क्या बताया, ये सब गुह्यतम रहस्य भेद, ये अवलौकिक ज्ञान ब्रह्म सृष्टियों के धाम हृदय में धाम धनी ने रख दिया। कैसे? क्योंकि ब्रह्म सृष्टि की निस्बत सुंदर साथ की निस्बत अक्षरातीत श्री राज जी के साथ है। और आगे भी धाम धनी ने बताया कि इस संसार में कोई अक्षर और अक्षरातीत की भी खोज नहीं कर पाए थे, तो ये स्वयं हमारे प्राण के प्रीतम Prannath अक्षरातीत इस संसार में आए। क्यों आए? क्योंकि हमारा संबंध, हमारी निस्बत Prannath के साथ है। तो धामधनी ने इस संसार, धामधनी का इस संसार में आना हुआ और आके हमारी ब्रह्म सृष्टियों का सब सुंदर साथ का हाथ पकड़ा। और इतना नहीं, और हमारे धाम दिल में ये तारतम ज्ञान, ये अखंड ज्ञान हमारे धाम दिल में अखंड कर दिया। और आगे भी धाम धनी ने बताया कि अक्षर ब्रह्म अक्षरधाम में जागृत अवस्था में भी रंग माहौल के अंदर क्या इश्क की और क्या आनंद की लीला चल रही है, वो नहीं जान पाए थे। राजी ने बताया कि देखन का ठोर इत है। सुंदर साथ जी ये दिखाने के, ये दिखाने के लिए धामधनी इस खेल में लाए जागड़ी ब्रह्मांड की ये चौथे दिन की अब जाग देखो सुख जागनी, ये सुख सुहागिन जोग, तीन लीला चौथी घर की, चारों का या में भोग। तो ये चौथे दिन में अक्षर ब्रह्म को भी अक्षरातीत के माहौल के अंदर की इश्क की और आनंद की, इतना नहीं अष्टपहर की जो लीला है हमारी, हकीकत की 25 पक्ष की जो लीला है, वो सब जानकारी अक्षर ब्रह्म को अक्षरधाम में जागृत अवस्था में नहीं थी, ये यहाँ हुई। और इतना नहीं, और भी आगे बताया कि ये तारतम ज्ञान और असराफिल की जागृत बुद्धि, तारतम ज्ञान और अक्षरा असराफिल की जागृत बुद्धि ने क्या किया, इस संसार में दोनों आए।
एक निज बुद्ध अवतरी और एक तारतम ज्ञान। तो ये दोनों ने क्या किया, सखियों को धाम दिल में मूल घर दिव्य परम धाम की पहचान करवा दी। इतना नहीं, आगे भी बताया कि परम धाम के अंदर, परम धाम के अंदर हकीकत में जो लीला हो रही थी, या श्यामा जी के दिल में जो लीला थी, जो, और इतना नहीं, और आगे भी बताया कि राज जी के दिल में भी जो गुह्य रहस्य, जो गुह्य बात, जो राज था, ये परमधाम में भी हम नहीं जान पाए थे सुंदर साथ जी। ये मार्फत की जो पूर्ण पहचान धामधनी ने इस नश्वर जगत में जागनी ब्रह्मांड में करवाई। तो सुंदर साथ जी, हम जो ये सुन रहे हैं ना, ये धामधनी की बातूनी मेहर है जो हम परम धाम में नहीं कर पाए थे पहचान, ये पहचान राज जी यहाँ दे रहे हैं। आगे भी धामधनी बता रहे कि सो अक्षर पावे नहीं सो त्रिगुण पास की होय। जो युगल स्वरूप और हमारी ब्रह्मात्माओं के बीच की लीला अक्षर ब्रह्म को परम धाम में पता नहीं चला, तो ये बात, ये त्रिगुण यहाँ के जो ब्रह्मा विष्णु महेश है, उसको कैसे पता चलता कि ये प्रेममयी, ये आनंदमयी लीला क्या है। जो त्रिगुण को पता ना चले तो ये त्रिगुण के संसार के जो जीव है, एक नारायण के संकल्प से एक को हम बहुश्याम, ऐसे करके संकल्प से जो इतने अनंत जीव पैदा हो गए, उस जीवों को क्या पता कि हम नारायण के स्वप्न में बने हैं और नारायण भी अक्षर ब्रह्म के मन के स्वप्न के स्वरूप है। तो ये क्या लीला यहाँ बातूनी मेहर हमारे पर इस संसार में क्या बरस रही है सुंदर साथ जी। तो ये तारतम ज्ञान आया, ये ब्रह्म ज्ञान आया। इतना नहीं, यहाँ तो राजी ने बताया कि मेरी ब्रह्म सृष्टि की कोई संगत करेगा ने, उसकी कोई सोबत में आएगा ने, तो उसकी सोबत में आने से भी संसार के कोरे से कोरे जीव भी, हाँ, वीर और प्रेम की राह पर चलकर तो ये अक्षरातीत का दर्शन कर लेंगे, लेकिन हमारा सब सुंदर साथ का या श्यामा जी का वो नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ तो धामधनी ने बताया कि इंद्रावती के मैं अंगे संगे, इंद्रावती मेरा अंग, जो कोई अंग सौंपे इंद्रावती को ताये प्रेमे खिलाओ रंग। यहाँ तो कोरे से कोरे जीव को भी धामधनी ने बताया कि मैं क्या तुम्हारे पर वातुनी मेहर की है इस संसार में, तो मैं ये जीव को भी अखंड मुक्ति दूंगा।
और आगे इन भात मोहे मेहर मोमिनों पर कई अलेख अपार, सो इन जुबा के ती कहू दिए बातुन खोल के द्वार। हे सुंदर साजी, तुम्हारे पर जो ये बातुनी अपरंपार अवर्णनीय अवर्चनीय जो मेहर बरस, बरस रही है, उसके बारे में मैं क्या कहूँ? क्या हकीकत और मार्फत के द्वार तुम्हारे लिए खोल दिए। इतना नहीं, सत्य क्या है अखंड योग माया ब्रह्मांड, और परम सत्य क्या है, या सत्य परम धाम के 25 पक्ष की हकीकत की लीला यथार्थता क्या है, वास्तविकता क्या है, या मार्फत की पूर्ण पहचान के राज जी के दिल में ऐसे कई अनंत सागर उमड़ रहे, उसमें से तो एक बूंद आया है, यहाँ आया है सुंदर साथ जी। तो यहाँ क्या बताया, ये अनंत सागर की भी पहचान धाम धनी ने हमारे पर बातूनी मेहर करके इस संसार में करवाई। और आगे भी बताया कि 1100 साल का लिखा भेजा अल्लाह कलाम, खोज करी सब सृष्टि में और पाया न काहू निज धाम। और 1100 साल पहले मोहम्मद साहेब ने कुरान के माध्यम से मैं फरदा रोज क्यामत कल के दिन में आऊँगा, तो उसकी भी खोज करते करते संसार के लोग यहाँ थक गए, लेकिन कोई परमधाम की जानकारी नहीं कर पाए। और आगे ये तो बात उनकी मेहर ऊपर रूहन और, और ऊपर मेहर वजूद के सो जाहिर देखो मोमिन। हे सुंदर साजी, मैंने तुमने ये पंद्रह सोलह, पंद्रह सोलह चौपाई तक तुम्हारे पर इस संसार में जो बातूनी मेहर बरसी, ये मैंने तुमको इतना एक सीमित करके, बाकी तो इस झूठी जुबान से, इस झूठे तन से ये सिफत, ये प्रशंसा, ये शोभा का वर्णन यहाँ नहीं होगा। ये तो परम धाम में, परम धाम की जुबान से, वही रसना से तुम्हारी सिफत, तुम्हारी शोभा गाई जाएगी। मैंने इतनी जो वर्णन किया इतनी चौपाइयों के माध्यम से, अभी तुम्हारे पर जाहिरी मेहर क्या बरस रही है, बरस रही है, प्रत्यक्ष मेहर जो दिखाई देती है वो मेहर क्या है, ये धामधनी आगे बता रहे हैं। पहले मूल ब्रज मीने तित पड़े भी घन, सो सारे दफे हुए संसार में धन धन। पहले ब्रज मीने, ब्रज के अंदर सबसे प्रथम हम कहाँ आए, तो ब्रज के अंदर आए। ब्रज के अंदर जब आए तो कंस ने जब कृष्ण को मारने के लिए, क्योंकि उसको मालूम हो गया था, पहले से ही आकाशवाणी हुई थी तब कि देवकी का आठवां गर्भ से तेरा उद्धार है, तो वो क्या करते थे, कई राक्षसों को गोकुल के अंदर भेजते थे। सबसे प्रथम पुतना को भेजा, अगासुर, बकासुर, वैसे बहुत से शकटासुर, तृणाव्रत, और इसके बाद इंद्र कोप हुआ। वो सब कष्टों से धाम धनी ने हमको कैसे बचाया और राज्य ने हमारे पर ये मेहर करके ये कष्टों को समाप्त कर दिया। तो सुंदर साथ जी, धाम धनी ने हमारे पर जाहिरी मेहर भी बस बरसाई। और इतना नहीं, आज इस संसार में इन ब्रह्मात्माओं की, इन गोपिकाओं की जो लीला गाई जा रही, इतना नहीं, वो सब धन्य धन्य कहते हैं इन गोपिकाओं को, क्योंकि हमारी चरण धूलि ब्रह्मा विष्णु महेश खोजते हैं। आज लो ब्रह्मांड में सब बंदे व्रज न पावत नहीं ब्रह्मादिक तीर्थे मोमिन बिच चैन। आज तक इस संसार में बड़े बड़े कई लोग आए, खोजने का प्रयास किया और परम परम तत्व परमात्मा की नहीं, हमारी चरण धूलि, ब्रह्मात्माओं की चरण धूलि, वो चरण धूलि वो लोग नहीं पा पाए। चरण धूलि भी इन बड़े बड़े मनीषी जन, तपस्वी लोग, ऋषि जनों को नहीं मिली। और आज वो ब्रह्मात्मा वो व्रजलीला के अंदर, वो रासलीला के अंदर एक धाम धनी का अंग संग बनकर, एक अंग बनकर उसके साथ कैसी प्रेम विलास की लीला की, कैसी रामतो रास के अंदर की प्रेम का विलास जो हुआ, चाहे कोनिया की रामत हो, चाहे आँख में चामनी की रामत हो, चाहे आम की रामत हो, चाहे करताल की रामत हो, चाहे गढ़ की रामत हो, ऐसी कई रामतों के साथ धाम धनी ने हमको कितना प्रेम और आनंद के रस में डुबोया। और आगे फिर आए बीच रास के कहिया दूसरा दिन, ना ताकत सुनने त्रिगुण को ता खेले मोमिन। आगे धामधनी ने क्या बताया कि ब्रज के बाद धामधनी रास में ले गए। और आज तक ये संसार के कई मनीषी जन त्रिगुण भी इस रास की रात्रि को खोज रहे, अटकले, ये भी पता नहीं अटकले खोज रहे, लेकिन उसको पता नहीं क्योंकि सामर्थ्य ये त्रिदेवों के अंदर भी नहीं है। ये ब्रह्म सृष्टियाँ धनी के साथ खेली। और इस संसार के त्रिदेवों को खबर नहीं है कि ये रास कहाँ खेली गई और ये धनी के अंग संग रही है ब्रह्मात्मा, तो हमारे पर कैसे बातूनी मेहर भी बरसी और हमारा गुणगान आज पूरा संसार में गाया जा रहा है। सब कोई वांछे तीन को पावे नहीं खबर, अटकले अखंड की पावे न कोई फजर। आज सब अनुमान से सोचते हैं कि अरे रास कोई कह रहे कि भाई यहाँ यूपी के अंदर गोकुल मथुरा में निधिवन में हुई, सुखदेव मुनि ने तो भागवत में ये रास रात्रि को तो अखंड कहा गया है। मैंने कल भी आपको चर्चा में बताया था, अखंड रास रात्रि ना टले और पीछे उगिया रे दिन, तो कृष्ण और गोपिका सब एक साथ उठे, वो कौन रे दिन उत्पन्न। ये मैं कल आपको चर्चा में बताया था। तो इस संसार के जीवों को पता नहीं कि परम धाम में भी रास खेली नहीं गई है, इस संसार में भी नहीं है, बीच में योग माया ब्रह्मांड में केवल ब्रह्म में रास खेली गई और यह रास सबली के महाकारण में अखंड हुई और व्रज की लीला सबली के कारण में अखंड हुई। लेकिन ये संसार के मनीषी जन तो खोजते रहे हैं। ये दिन तीसरा कहिया माजजे देखाए अनेक, अगियार से बरस आगे कहिया कोई अर्थ न पावे हरफ। सुंदर साथ जी, ये दिन तीसरा तो ये रास खेल के बरारब आए श्याम, तो रास खेलने के बाद अक्षर के आत्म और जबराइल का जोश कहाँ आया? अरब की धरती पर मोहम्मद साहिब के रूप में मुस्तफ़ा बेग का तन धारण किया। और क्यों राज जी ने मूल स्वरूप ने भेजा? तो धामधनी ने बताया कि मैंने तुमको, तुमको आने से पहले ये साक्षियाँ कुरान के माध्यम से लिखवाई, क्योंकि पहले मैंने मोहम्मद साहिब को इसलिए भेजा कि मोहम्मद साहिब अरब की धरती पर आके कुरान के माध्यम से तुम्हारी परम धाम की, होज कोसर ताल की, बाग बगीचे की, जानवरों की, जो जमुना जी की, पाल की, ये सब साक्षियाँ लिख के भेजूँ और खुदा ताला सूरत का वर्णन भी लिख के भेजूँ। तो तुम जब इस संसार में चौथे दिन में, यहाँ बता दिन चौथे धरा रसूले कदम और तीन पाँव सुज ना किया जागे न कोई आत्म, तो तुम जब चौथे दिन में आओगी ने तब तू साक्षियाँ मांगोगी, तू ऐसे नहीं स्वीकार कर लोगी कि नहीं यही सत्य है। तू क्या बोलेगी कि अरे हम तो रब बाप दाजो दादों का जेह, हम तो जो परंपरा से पूजते आ रहे हैं वही हमारा खाविंद है, वही हमारा परमात्मा है। इसलिए मैंने तुमको आने से पहले कुरान में कतेब ग्रंथ में भी साक्षियाँ लिखवाई। और चौथे दिन में Satguru धणी श्री देवचंद्र जी आए, वो तारतम ज्ञान लेके आए।
और उसी समय उसने व्रज, रास और धाम की बात भी बताई और परम धाम का मार्ग खुला किया, दर्शाया। लेकिन तब क्या बताया कि तीन पांव सूझना किया। उसी समय 313 आत्माएं तो जागी, लेकिन फिर माया में सो गई, क्योंकि ये वाणी उतरी नहीं थी। इसलिए यहाँ बताया कि सुंदर बाई इन फेरे आए हैं साथ कारण जी, भेजिए धने धनिए आवे, भेजे धनिए आवेश दे के न्यारे न होई एक खीन जी। और पांचवें दिन में रसूले धरा कदम। तो यहाँ पांचवें दिन में कौन रसूल है? आखिरी रसूल, आखिरी मोहम्मद, हकीम मोहम्मद श्री प्राणनाथ जी। तो यही चौथे दिन के जो सुंदर बाई ने लीला की चौथे दिन में, वही पांचवें दिन में इंद्रावती के धाम दिल में, महामती के धाम दिल में बैठ गए। और आगे जो ये लीला सौ साल तक ढपी रही। कैसे ढपी रही? तो आगे धामधनी ने बताया कि श्यामा जी के पातशाही के चालीस साल कहाँ से शुरू होते हैं? तो विक्रम संवत सत्रह सौ पैंतीस से शुरू होते हैं और हिजरी सन तब एक हजार नब्बे की होती है। तो यहाँ सोलह सौ अड़तीस से लेकर सत्रह सौ पैंतीस तक सत्तानबे साल हो गए, लेकिन हिजरी सन के बराबर तो सतानबे साल ही आता है। ये दिन पांचवा इमाम की इमामत, सो दरवाजा जाहिर किया, फरदा रोज क्यामत। ये पांचवें दिन की लीला है जिसमें श्री प्राणनाथ जी के स्वरूप में जागनी लीला हुई सुंदर साथ जी, और हमारे लिए हकीकत और मार्फत का दरवाजा खोल दिया। मैंने अभी अगले पूर्व आपको विस्तार से मैंने बता दिया। और छठा दिन मोमिनों का जुम्मे का बताया कि तहाँ छठा दिन मतलब शुक्रवार का Tartam-Vani के प्रकाश में आज सब ब्रह्म सृष्टियाँ जागृत हो रही है। निज नाम सोई जाहिर हुआ, जाकी सब दुनी राह देखत, मुक्त देसी ब्रह्मांड को आए ब्रह्मात्म सत्य। यहाँ क्या बताया? निज नाम सोई जाहिर हुआ, जाकी सब दुनी राह देखत। तो यहाँ ब्रह्मात्मा तारतम ज्ञान के प्रकाश में जागृत हो रही है। और ये नहीं, जबराइल का जोश और असराफिल फरिश्ता भी इस संसार में आ गए और दोनों सतस्वरूप से आगे नहीं जा पाए थे। क्या बोला कि नूर तजल्ला की तजली जलावत मेरे पर। लेकिन यहाँ जागणी ब्रह्मांड में राजी ने क्या जाहिरी लीला की कि ये दोनों फरिश्ता भी आज परमधाम के अंदर विचरण करने लगेगे।
सो जाहिर करत है करने को पहचान, पहले मोमिन ईमान लियाए पीछे सब खलक सुने खान। ये साथ ही धाम धनी पहचान होने के बाद प्रगटे पूर्ण ब्रह्म सकल में ब्रह्म सृष्टि सिरदार। और जब पहले राजी ने बताया कि जब सुध देवो मेरी औरन को तो चले तुम्हारा हुक्म, तो यह राजी ने क्या बताया कि पहले जब मेरी पहचान संसार को देंगे, बाद में हे सुंदर साची, हे ब्रह्म सृष्टि, तुम्हारी पहचान इस संसार में सबको हो जाएगी। मेरी तीन सूरत को पहचानियो अब तुम, बसरी मलकी हकी तुम्हें दिखावे हम। मेरी तीन सूरत, कौन कौन सी तीन सूरत? बसरी, मलकी और हकी। ये तीनों सूरत को धामधनी ने क्या बताया कि तुम पहचान लो, ये तीनों खुदा ताला के सामने रूब रूब दीदार किया है। और इतना नहीं, उसने साक्षात्कार किया। और अभी मैंने बताया कि जबराइल और असराफिल भी नहीं जा पाए थे, वो भी आज रंग महल के अंदर प्रवेश कर लेंगे। और आगे धामधनी ने क्या बताया कि अरे तुम इन तीनों सूरत पर अटूट ईमान लाओ, अटूट विश्वास लाओ। हकीकत मार्फत के खोल दिए दरबार, देखत अचरज पावी पहुंचे न परवरदिगार। धामधनी ने ब्रह्म सृष्टि संसार में आई तो हकीकत और मार्फत के द्वार खोल दिए। देखत अचरज पावी पहुंचे न परवरदिगार। और संसार के लोग एक हमारे जैसा ही, संसार के लोग क्या मानेंगे कि हमारा जैसा तो ये ब्रह्म सृष्टि का वजूद है, उसका शरीर है, तो वो लोग तो पहचान नहीं पाएंगे। उसको तो लगेगा कि ये तो हम दोनों ही तो शरीर में तो बराबर है, लेकिन अंदर बैठी हुई आत्मा रूह जो परम धाम से आई है वो नहीं पहचान पाएंगे। ये अधिकार, ये सर्वोच्च जो शोभा है, ये तो ब्रह्मात्मा को दी है। और यही ब्रह्मात्मा वो पहचान करेगी किसकी? धामधनी की जाहेरी मेहर की। हजरत ईसा आया और लियाया किलीगंज कलाम, पहचान भई मोमिनों को आए बीच इस्लाम। Satguru धनी श्री देवचंद्र जी इस संसार में आए, तारतम ज्ञान रूपी कुंजी लेकर आए, जिससे संसार के सभी धर्म ग्रंथ के जो भेद थे, धामधनी ने आगे चर्चा में, प्रारंभिक चर्चा में बताया था कि भागवत कलाम तुम्हारा, नहीं, ये भागवत कागज तुम्हारा जो तुम्हें खुले कलाम, और कोई खोल न सके जो मिले खल काम। तो यहाँ क्या धामधनी ने बताया कि धर्म ग्रंथों का रहस्य भी स्पष्ट हो गया। किस माध्यम से? तारतम ज्ञान के माध्यम से। और परम धाम से ब्रह्म सृष्टि आई तो परम धाम भी जाहिर हुआ, सबको अक्षरातीत की पहचान भी हुई और सब Nijanand की राह पर चल पड़े। कई माजरे तिनके हुए बिच जिमीन, इलम लुंदनी लियाया पड़ा न काहू चिन्ह। अरे धामधनी क्या बता रहे हैं कि चौथे दिन में ऐसी कई आड़ी का लीला Satguru धनी देवचंद्र जी के तन से हुई, सब आदि का लीला में ही फंसे रहे, क्योंकि ब्रह्म सृष्टि आती ब्रजरास में <clears throat> प्रेम तो लक्ष्मी न सो लक्ष्य लियाए अवल रूहल्ला, पर न था आखिरी इलम पुराना। तभी यह वाणी नहीं उतरी थी। फिर आगे भी बताया कि सुंदर बाये देखिया दिल के दीदो माहे, ब्रज रास और धाम की, लेकिन जागनी की सुध ना है। तो तीन सौ तेरह आत्माएं जगी, लेकिन आदि का लीला में ही फंसी रही। मेरा जोरा इनसे चलत नहीं लगार, तिस वास्ते छोड़ूं चार फौज करो तैयार। यहाँ फिर दज्जाल की बात आई। दज्जाल कौन है? एक अज्ञान रूपी राक्षस, मन के अंदर बैठा हुआ अज्ञान रूपी राक्षस, जो परमात्मा की ओर नहीं जाने देता, संसार की ओर ही पूरा दिन खींचते रहता, खींचते रहता। तो ये दज्जाल ने क्या सोचा कि अरे ये अक्षरातीत परब्रह्म Prannath जी संसार में आवेश स्वरूप से आना हुआ है, अब तो मेरा बस इस संसार के लोगों के सामने नहीं चलेगा, तो चलो मेरे तो साव मेरे को सावधान हो, होना पड़ेगा, कुछ करना पड़ेगा ये ब्रह्म सृष्टियों को फंसाने के लिए। किधर की ओर? माया की ओर फंसाने के लिए कुछ करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं चलो चार फौज तैयार करूँ। कौन कौन सी? तो पहली एक बेईमान औरत और बाजे बजावन हार, तीसरे पढ़न वाले इलम के, चौथे जादूगर होशियार। पहली भोगी प्रकृति की वेश्या और दूसरी भक्ति का आधार छोड़कर सांसारिकता में अत्यधिक डुबोने वाला संगीत, और तीसरा भौतिक विद्याओं में विशिष्ट विद्वान, और चौथा तांत्रिक और एवं हाथ की सफाई द्वारा चमत्कार दिखाने वाला। तो सुंदर साथ जी, आज हम संसार में दिख रही है चारों चीज़ों जो धामधनी ने आज से 400 वर्ष पूर्व, आज से 400 वर्ष पूर्व जो भविष्यवाणी का कथन किया था, वो आज हम ये सब दिख रहे हैं कि कैसे आधुनिक ये भौतिकवादी टेक्नोलॉजी तो आगे बढ़ी, लेकिन आज की जो टेक्नोलॉजी के साथ कितनी फैशन या कितना और जो समय है वो बदल चुका है कि आज भौतिकवादी युग में बड़े-बड़े महानगरों में, शहरों में आज कैसे अश्लील नृत्य भी हो रहा है बड़े बड़े महानगरों में। इतना नहीं, और दिन रात अश्लील पिक्चर्स फिल्में भी चल रही है टीवी के माध्यम से, चैनलों के माध्यम से, और विज्ञान की ओट में नास्तिकतावाद को बढ़ावा दिया जाने वाले कई आज कथाकार लोग भी एक हंसी मजाक की कथा कह के बस अध्यात्म को वहीं अपनी पूर्ति मान लेते हैं। इतना नहीं, आज ज्योतिष लोग देखो, जादूगर लोगों की कला हिकमत देखो, तो ऐसे दिखाने वाले पीछे सुंदर साथ जी लोग जो ऐसे दज्जाल ने क्या सोचा कि मैं Prannath जी के सामने तो मेरा बस नहीं चलेगा, तो चलो ये चार फौज मैं छोड़ू। लगा सुर फूकने असराफिल करना है। तो एक इस समय कब सुर फूका? जब विक्रम संवत 1735 का समय था और हिजरी सन 1090 का समय था, तब असराफिल ने आगे खिलवत परिक्रमा सागर सिंगार की वाणी उतरनी थी। काफरों के दिल बैठ के बड़ा जो किया सोर, मोमिन उतरे और से ताको चित न हुआ मरोर। ऐसे अज्ञान रूपी दज्जाल ने मोमिनों को परमधाम की ओर अक्षरातीत की चरणों से हटाने का बहुत ही प्रयास किया। कहाँ कहाँ हमने आगे देखा, औरंगजेब बादशाह के दरबारियों ने भी, और इससे आगे बेरी साल देखा, इससे आगे फतेह मोहम्मद देखा, वहाँ उदयपुर के अंदर राणा के पंडित लोग देखा। ये सब के अंदर दज्जाल बैठ के हमारे अंदर से युगल स्वरूप को दूर करने का और माया की ओर ले जाने के लिए बहुत ही प्रयास किया, लेकिन वहाँ दज्जाल का कुछ बस नहीं चला, किसी का मन विचलित नहीं हुआ। निगे वानी जबराइले करी ऊपर रूहन, साफ रखे सब अंगो, दिल रहे हमेशा रोशन। यहाँ जबराइल का जोश ब्रह्म सृष्टि के दिल को साफ रखता है। इतना नहीं, वो मायावी विकारों से भी दूर रखता है। किसी के माध्यम से? ये तारतम ज्ञान के माध्यम से। यहाँ से जाओ भाग के ना कैद करो तुम, मोमिन डरे तीन से ताबे हुए हकुकम। यहाँ इस चौपाई के माध्यम से क्या बताया कि जब हमारे सुंदर साथ मोमिन, बारह मोमिन जब शेख इस्लाम काजी को मिलते हैं, इससे पहले भी हमारे मोमिन शेख इस्लाम काजी को मिलते हैं, तो तब शेख इस्लाम काजी ने क्या बोला कि अरे भाई तुम बार बार ये क्यामत संबंधी सात निशान इमाम मेहंदी प्रकट हो चुके हैं, ये बार बार संदेश लेकर आ रहे हो, तुम चले जाओ, नहीं तो हमारा राजा हमारा बादशाह तुमको जेल में कैद कर लेगा, कहाँ तक आजीवन जेल की सजा दे देंगे। बार बार तुम ये संदेश लेकर आ रहे हो, ठीक है आपकी बात सही है, लेकिन आप अपनी बात को अपने तक ही अपने तक ही सीमित रखो।
हमको पता तो चल गया, लेकिन अभी ये हमारी सर, शरीयत इजाज़त नहीं देती है, तो ये अभी जाहिर नहीं करना है। तो देखो कहाँ कहाँ दज्जाल मोमिनों को कष्ट देता है, लेकिन वो कष्ट से राज्य की मेहर कैसे हमको पल पल उगारती है। तब हक सुबह ने देखिया, तखत से दिया उठाय, से कई कसाले मोमिन पनाह में लिए बचाय। तब धाम धनी ने देखा मूल स्वरूप ने कि हमारे सुंदर साथ अपना कर्तव्य, अपनी फर्ज अदा करने के लिए, वो निभाने के लिए राज दरबार में गए। इन मुसलमान लोगों ने, जाहिरी मुसलमानों ने, मुसलमान कहते हैं किसको? भली बुरी किन की नहीं, डरता रहे सुभान, सोबत खूनी की ना करे वो या दिन मुसलमान। मुसलमान किनको कहते? भली बुरी किन की नहीं, मतलब उसको भला कहो या बुरा कहो, उसी से कोई फर्क नहीं, उसको कुछ कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और क्या बताया? भली बुरी इनकी नहीं। और आगे बताया धामधनी ने कि सोबत खूनी की ना करे, वो खूनी की संगत भी नहीं करेगा, सोबत में भी नहीं रहेगा। या दिन मुसलमान, तो फिर खून करने की तो बात ही कहाँ रही, उसको कहते हैं मुसलमान। तो यहाँ धामधनी ने ये देखा कि मुसलमान लोग हमारे मोमिनों पर अत्याचार कर रहे हैं, कष्ट दे रहे, कसाला दे रहे, तो क्या करूं? तब उसने बादशाह का सिंहासन हिला दिया। इतना नहीं, जो तख्त था उस पर बादशाह बैठा था, तो वहां से वो नीचे गिर पड़ा। उसको क्या दिखाई दिया कि अरे मेरे सिंहासन पर तो शेर बैठा हुआ है। पास में जो अधिकारी लोग थे उसने बोला कि भाई यहाँ कोई शेर नहीं है, लेकिन बादशाह को शेर दिखाई दिया और सिंहासन को उल्टा कर दिया। तो ये धामधनी ने क्या किया कि उसकी सजा दी, तुमने हमारे मोमिनों पर क्या कसाला दिया था, क्या कष्ट दिया था। और आगे अपने अंकुर माफक लाभ हुआ इन्हें, लगा माजदा मांगने, वाका हुआ तिनसे। और भावसी हाड़ा का भी प्रमाण दिया कि अपने अंकुर माफक उसने सुख लिया, अंकुर से आगे वो सुख नहीं ले पाया क्योंकि उन्हें उसने थोड़ी जिद कर दी और अखंड योग माया ब्रह्मांड का दर्शन हुआ, लेकिन उसी समय उसका देहांत हो गया। इन समय इत दज्जाल ने बड़ी करी तलाश, राखे मोमिनों को पना में भानी दज्जाल की आस। यहाँ बार बार धामधनी दज्जाल की बात बता रहे और आगे भी चौपाई में बता कि भेजा संदेशा खुदाई ने, बनी असराइल करो याद, तुम पीछे खबर करो फिर उनकी, सो मैं खबर देऊ बुनियाद। राजी ने क्या बताया कि जब अल्लाह ताला खुदा ताला ने कुरान के माध्यम से ब्रह्म सृष्टियों को ये संदेश दिया, क्या संदेश दिया कि हे सुंदर साजी, तुम उस समय को याद करो। किस समय को? कि एक बार फिरौन की सेना ने, फिरौन ने क्या किया था, एक बार उस प्रसंग को तुम याद करो कि एक बार फिरौन ने असराइल, असराइल की उम्मत यहूदियों को नष्ट करने के लिए वो तुला रहा था, मतलब उसी पर उसकी नज़र थी। तो उसी समय उसकी सुरक्षा के लिए खुदा ताला अल्लाह ताला ने हारून और मूसा पैगंबर को निश्चित कर दिया था, भेज दिया था। तो वो तो एक कुरान के प्रमाण है, लेकिन अब किस पर घटता है? तो यहाँ धामधनी ने बताया कि मैंने भी औरंगजेब बादशाह को जब संदेश देने के लिए लालदासी को भेजा और पीछे से कुरान के अंदर ये प्रसंग निकला और मैंने फिर कांजी भाई के माध्यम से वापस बुलाया। तो अंतिम चौपाई में बताया कि दई तुमको मैं कुलजम, इनको किया गरक, पढ़ो मेरे कलाम को तो भागे सारी शक। दई में कुलजम तुमको, हे सुंदर साजी मैं तुमको कुलजम दी है। और आगे इनको किया गरक। और इस वाणी की ज्ञान धारा इतनी गहरी है, उसका राज इतना गुह्यतम है कि उसके अंदर शैतान की सेना वैसे ही डूब जाएगी। कैसे डूब जाएगी? कि एक प्रमाण दिया कुरान का, जैसे एक बार फिरौन की सेना कुलजुम दरिया के अंदर डूब गई थी, ऐसे ही तुम्हारी Tartam-Vani के सामने ये शैतान की शक्ति का कुछ बल नहीं चलेगा। तो अंतिम चरण में बताया कि भागे तुम्हारी शक। तो जो ये कलाम को, ये तारतम ज्ञान को जब आप पढ़ोगे तो आपके अंदर कोई प्रकार के संशय नहीं रहेंगे, सब संशय मिट जाएंगे। तो यहाँ क्या बताया, कुलजुम शब्द का जो अरबी भाषा का ही है, उसमें उसका मीनिंग है जिसका अर्थ होता है गहरा या लाल, गहरा या लाल। तो ये Tartam-Vani के जो गुह्यतम रहस्य का जो स्पष्टीकरण किया गया सुंदर साथ जी, ये सबके लिए अब तक इस संसार में, अभी पूर्व चर्चा में हमने सुन लिया कि सबके लिए अज्ञात था, कोई जान नहीं पाए थे पर, परब्रह्म या परमात्मा किस दिशा में है। तो उस दिल में जो इलम का सागर उमड़ रहा था धामधनी के दिल में, ये ज्ञान इस संसार में आया तो वो कैसे सब संसार के जीव जान पाते। तो यहाँ धामधनी ने बताया कि प्रेम है वो लाल रंग का प्रतीक है। तो धामधनी ये प्रेम को दर्शाने वाली वाणी, ये कुलजम वाणी इस संसार में हम सब सुंदर साथ को दी और संसार के लिए अखंड मुक्ति के लिए तारतम ज्ञान दिया। और तफसीर हुसैनी में एक प्रसंग वर्णित है, किस प्रकार कि एक, एक बार दरिया कुलजुम में, एक बार दरियाए कुलजुम में मूसा की लाठी से स्पर्श होने से ही पुल बन गया था। तब उस पर हारून की सेना पास हो गई थी, पसार हो गई थी और जब फेरून निकला तो उसकी सेना डूब गई थी। तो ये एक प्रमाण है कैसे कि फेरून की सारी फौज डूब गई। ये ऐसे ही एक अर्थात ब्रह्मवाणी के अंदर जो भी ब्रह्मात्माएं डूबेगी तो भवसागर से पार उतरे उतर जाएगी। और माया रूपी दज्जाल से जो जीव लड़ रहे हैं वो तारतम ज्ञान की ओर वो पहचान नहीं करेंगे तो उसकी सब शक्ति नष्ट हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। महामती कहे मोमिनो शुक्राना ल्याओ बजाय, दज्जाल सो लड़ाई और क्यों कर किए बचाय। महामती कहे ये मोमिनो, यहाँ महामती जी कहते कि हे सुंदर साथ जी, हमारे पर धाम धनी ने कैसे पल पल मेहर बरसाई, तो आप भी हमारी ओर से, मतलब सुंदर साथ अपनी ओर से धाम धनी का आभार माने, धन्यवाद दीजिए। और दज्जाल सो लड़ाई और क्यों कर लिए बचाए। जो दज्जाल ने हमारे सामने, हमने अभी तक आज 24 दिन से हम सुनते आ रहे हैं, कहाँ कहाँ पर दज्जाल ने हमारे सामने प्रहार किया, लड़ाई की, कितने कष्टों का सामना करना पड़ा, कितना दुखों का सामना करना पड़ा, लेकिन उसी समय राजी ने अपना अंग आड़ा दे दिया, अपना अंग बीच में रख दिया और हमारे पर पल पल मेहर बरसाई। तो हम भी, और पल पल हमारी सुरक्षा की, तो हम भी धन्य धामधनी को उसको धन्यवाद दे। और आगे सुंदर साथ जी प्रकरण, लालदास जी का लश्कर काजियों के पास गए बुढ़ानपुर के बीतक। वहाँ से आए बुढ़ानपुर, फिर पहुंचाया पैगाम, भई लड़ाई शरीयत सो बीच दिन इस्लाम। जब सब सुंदर साथ के साथ श्री जी Prannath जी औरंगाबाद से बुढ़ानपुर आए, तब उन्होंने लालदासी के साथ काजी शेख इस्लाम को संदेश भेजवाया। क्यों भेजवाया संदेश? कि वो सरा तोरा के सामने शेख इस्लाम काजी हमारे सामने ये धर्म युद्ध, ज्ञान युद्ध करे और उसी के अंदर ये इमाम मेहंदी जाहिर हो चुके, क्यामत आ गई है, वो स्वीकार कर ले और वास्तविक दीन इस्लाम Nijanand का, Nijanand की जो राह है वो स्पष्ट हो जाए और वो भी पहचान कर ले। इसीलिए श्री जी ने औरंगाबाद से जब हम बुढ़ानपुर पहुँचे तब लालदासी के साथ शेख इस्लाम काजी को संदेश भिजवाया। तो उसी समय सुंदर शाह जी मराठा का दमन करने के लिए, मराठों का दमन करने के लिए इस उद्देश्य से औरंगजेब बादशाह दक्षिण भारत में रहता था और औरंगाबाद के जिले में खुल्लाबाद उसकी राजधानी थी, जिसका पूर्व नाम दौलताबाद था। और वहाँ ये सैनिकों की छावनी भी बनी थी और वहाँ आज भी खुल्लाबाद में औरंगजेब बादशाह की मजार भी है। तो वहाँ सैनिकों की छावनी में शेख इस्लाम काजी भी आया था। तो यहाँ श्री प्राणनाथ जी ने विचारा कि चलो एक बार हम और अंतिम संदेश दे दे। तब लालदासी को एक संदेश भेजवाया और संदेश लेके लालदासी लाल पैगाम लेके गया उस सरियत करी काजी सो मुलाकात लिख के भेजी थी। तो वहाँ जाके जब खुलाबाद में शेख इस्लाम काजी के पास लालदासी पहुँचे और वहाँ जाके शेख इस्लाम काजी के सेवक के माध्यम से ये संदेश पत्र अंदर भेजवाया और कहा कि जाओ कहो कि खुदा ताला के मोमिन आए हैं। तो वहाँ जाके सेवक के माध्यम से ये संदेश भिजवाया। काजी ने लालदासी को अंदर बुलाया और सारी बात पूछने लगा कि तुम कहाँ थे अब तक और अब यहाँ किस लिए आए हो। उस उत्तर में लालदासी ने क्या उत्तर दिया कि मेरे हादी ने भेजा है, मैं आपके लिए ये संदेश लाया हूँ, क्यामत संबंधी, इमाम मेहंदी संबंधी, आप उसका उत्तर दीजिए। उससे पहले हमने अजमेर से मलुक चंद के साथ भी ये संदेश भिजवाया था, लेकिन उसी टाइम भी कोई उत्तर नहीं मिले। शेख इस्लाम काजी ने कहा कि आप जो बात कहते हो वो सत्य है और कुरान के भेद भी आपसे ही खुलेंगे। ऐसा शेख इस्लाम काजी ने खुद ने बोला कि हाँ, आपकी बात तो सत्य है और ये भेद भी आपसे खुलेंगे, हमको तो कोई इस बारे में पता ही नहीं है। और फिर शेख इस्लाम काजी ने क्या बोला कि आप ऐसा करिए कि प्रातः समय आइए, आप सुबह आइए, अभी तो मैं कोई ज़रूरी काम है इसलिए मैं बाहर जा रहा हूँ।
तब हमारे लालदासी और सुंदर साथ भी गए थे। उसने भी सोचा कि चलो हम कल जाएंगे। तो दूसरे दिन सुबह फिर काजी के घर की मुलाकात ली। वहाँ काजी के, शेख इस्लाम काजी के पास गए। वहाँ नूर मोहम्मद भी गए और शेख इस्लाम काजी के साथ सरातोरा का जो सबसे बड़ा काजी था उसके सामने ये बात शुरू कर दी। और उसी समय वहाँ उसके बहुत से दोस्त भी बैठे थे शेख इस्लाम काजी के। उसने ये जब बैठे सभी लोग बात करने के लिए, जब किताब मंगवा कर, जब किताब मंगवा कर श्री जी द्वारा भेजे गए प्रश्नों का भी जब स्पष्टीकरण होने लगा तो काजी के दोस्त ने क्या बोला कि अरे ये तुम्हारी लिखी हुई, तुम्हारी बनाई हुई किताब लेके आए हो, ये किताब गलत है। तब लालदास जी ने उत्तर दिया कि अरे आप लोग क्या कह रहे हो, ये जब आप कुरान और हदीस के बारे में इस तरह की बात करते हो तो आप लोगों को क़यामत जाहिर होने की मैं कैसे आपके सामने बात रखूं, क्योंकि आपने क्या बोला कि ये किताब गलत है। तब शेख इस्लाम काजी ने बोला कि हम आपको नहीं गलत ठहरा रहे, किंतु लिखने वाले से चूक हो गई है। तब लालदासी एकदम उग्र हो गए। उसने क्या बोला कि उसमें लिखने वाले का भी कोई दोष नहीं है, तुम उसका बाहरी अर्थ क्यों देख रहे हो, तुम आंतरिक अर्थ देखो ने। लिखने वाले का कोई दोष नहीं है, तुम बाहरी अर्थ क्यों देख रहे हो, उसका आंतरिक अर्थ देखोगे तो सच्चाई मालूम होगी। तब शेख इस्लाम काजी ने किताब ले ली, क्योंकि उस दिल में दज्जाल की बैठक बन गई। और लालदासी फिर अंदर से एकदम, लालदासी के अंदर क्रोध आ गया कि अरे काजी साहब आप ऐसा करो, हमको ये सत्य बात आप जो उसको पढ़ रहे हो उसी के हिसाब से हमको समझाओ। फिर तुम यहाँ जो किताब लाए हो ने वो कुरान, फिर शेख इस्लाम काजी ने क्या बोला कि तुम जो यहाँ किताब लाए हो वो कुरान से विरुद्ध, कुरान के वचनों से उद्घृत वचन, उसमें झूठी बातें लिखी है और आप कुरान के प्रति देश भावना से ग्रसित होकर ये किताब तुम लाए हो। इस प्रकार काजी के साथ उनके सारे दोस्त बहुत अधिक डर बताने लगे। किसको? लालदासी को। तो लालदासी को पता चल गया कि उसी के अंदर दुष्ट बैठ बैठ चुका है, उसी के सामने अब रहना ठीक नहीं है। पुनः काजी ने कहा कि किताब हम हमारे पास रखेंगे। क्या बोला काजी ने? कि किताब हम हमारे पास रखेंगे। लेकिन लालदासी ने हाथों से किताब ले ली और लालदासी के हाथ में जो हाथ में किताब थी वो काजी ने ले ली और अपने सेवक को दे दी। और उसके बाद सुंदर साथ जी ये चलता रहा और लालदासी को पता चला कि उसकी मानसिकता बदल चुकी है, यहाँ रहना ठीक नहीं है, चलो चले जाना ही ठीक है। तब काजी शेख इस्लाम में अपने मन में क्रोध रखते हुए बनावटी विनम्रता से वो कहने लगा कि तुम हमसे कुछ कहते हो क्या, और तुम्हारी इन मिथ्या बातों पर हमें बहुत ही अफसोस है। तुम हमसे इमाम मेहंदी जाहिर होने की, इमामत की जो तुम बात कर रहे हो और बार बार दोहराते हो। तब लालदासी ने उत्तर दिया, अरे हजरत, अरे जी साहेब, तुम तो इतने प्रतिष्ठित व्यक्ति हो, हम आप तो समझदार हो, भला मैं समझदार लोगों को कैसे समझाऊं, तुम्हारे कुरान हदीसों में ही ऐसा लिखा है। तब काजी शेख इस्लाम ने कहा कि पत्र लिखने वालों वालों का खुदा रास्ता खुद रास्ता ही नहीं मिला। ये सुनकर क्या बताया शेख इस्लाम काजी ने, बोला कि ये पत्र लिखने वाले को रास्ता ही नहीं मिला। तब लालदासी को क्रोध आ गया। वो बोले कि अरे आपने मुख से ये शब्द नहीं बोलने चाहिए, ऐसे कुरान और हदीसों के विरुद्ध। अब हम आपको संदेश देने के लिए कभी भी दोबारा नहीं आएंगे, हम वापस इस्लाम की वास्तविक सिद्धांत को लेकर हम हमारे घर जा रहे हैं। तो उसके पश्चात सुंदर साथ जी शेख इस्लाम काजी को एक बार धामधनी ने बुढ़ानपुर से ये खुला बद जाके लालदासी ने ये संदेश भी पहुंचाया, लेकिन वो शरीयत में और कर्मकांड में रहने वाले मुसलमान ये हमारा संदेश स्वीकार नहीं किया, क्योंकि वो जाहिरी मुसलमान थे। असल वारिस तो हम सुंदर साथ है, हम मुसलमान हैं। और यहाँ से जब लालदासी निकलते हैं तो उसके अंदर विचार आया कि चलो एक मुफ्ती अब्दुल करके, एक मुफ्ती अब्दुल रहमान है, उसके भी घर हम जाके ये संदेश पहुंचा के हम फिर वापस लौटे। तो वो मुफ्ती अब्दुल रहमान के घर आए और वहाँ मिलकर श्री जी का जो संदेश था वो भी दिया, और जो प्रश्न था कुरान संबंधी उसी के बारे में भी मुफ्ती अब्दुल रहमान को हमारे सुंदर साथ ने सुनाया। किसने? लालदास जी ने।
और क्या बताया कि सरा तोरा के इस्लाम, शेख इस्लाम काजी को भी हमने सब बात रखी, ये बात रखी क्यामत संबंधी, इमाम मेहंदी संबंधी, लेकिन उसने स्वीकार नहीं की। तो हे मुफ्ती अब्दुल रहमान, तुम इस पत्र को, इस संदेश को, इमाम मेहंदी संबंधी, क्यामत संबंधी इस संदेश को तुम स्वीकार कर लो। तब यहाँ लालदास जी ने बोला कि जो आज ये संदेश को आप स्वीकार नहीं करोगे तो बाद में आपको पश्चाताप की अग्नि में जलना पड़ेगा। इतना नहीं, और भी लालदासी ने आगे बोला कि हम सब परम धाम से एक साथ आए हैं इस संसार में, और इसलिए आपको इतना दबाव देकर, इतना प्रेशर देकर हमको आपको संदेश देने के लिए आए हैं, क्योंकि क्यामत आ गई है, इमाम मेहंदी जाहिर हो चुके हैं, तो तुम इस संदेश को स्वीकार कर लो। इस संसार में खुदा के रसूल भी आ चुके हैं, इतना नहीं खुदा की नेक बंदे मोमिन भी आ चुके हैं, तो आप इस पर ईमान लाइए। तब मुफ्ती अब्दुल रहमान ने बोला कि अरे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो क्यामत के समय आने वाले हैं। तब उसने ये आगे ये भी बोला मुफ्ती अब्दुल रहमान ने कि नहीं, अभी क्यामत तो बहुत दूर है। तब हमारे लालदासी और मोमिनों ने क्या बोला कि तुम किस आधार पर क्यामत दूर है ये बता रहे हो, बताइए हमको, नहीं तो आप ऐसा करो, आपकी कोई कुरान हदीस की कोई किताब है तो हमको दो, हम उसी के आधार पर तिथि और समय के आधार पर हम आपको बताएंगे कि क्यामत आ गई है। तब मुफ्ती अब्दुल रहमान ने क्या बोला कि हम क्यामत की गणना के हिसाब हम ये नहीं समझ पाएंगे, किताब के आधार और मान्यताओं का तो हम विरोध करें, मतलब उसने विरोध किया। उसने क्या बोला कि हम हमको उसी किताब के माध्यम से कुछ समझ में नहीं आता है, हम कैसे विश्वास लाए कि क्यामत आ गई है। तब लालदासी ने उत्तर दिया कि किताब दो ने, हम लिखी हुई तिथि के साथ गणना करके आपको बता देंगे कि क्यामत आ गई है। बड़ी भूल तुम बीच में ले डारत किसे कुरान, वे रद्द जमाने हो गए, तुमको यही पहचाना। तो लालदास जी ने क्या कहा कि आप तो बहुत बड़ी भूल कर रहे हो, क्योंकि कुरान को किसे कहानियाँ की किताब ठहरा रहे हो, तो तो वैसे वो खुदाई इल्म कैसे कहा जाएगा। आप जो उसको कुछ किसे कहानियाँ की किताब कह रहे हो तो वो खुदाई इल्म कैसे कहा जाएगा। ये सारे किस्सा तो उसने क्या बोला कि मुफ्ती अब्दुल रहमान ने कि नहीं, ये सब किस्से तो भूतकाल में घटित हो चुके हैं, लेकिन हमारे मोमिन लालदास जी ने और सुंदर साथ ने क्या बोला कि नहीं, अभी ये किस्से घटित होने वाले हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरदा रोज क्यामत के समय में आऊँगा जो कहा था, उसी समय के अनुसार वो आ चुके हैं, उसी के समय अनुसार ये क्यामत जाहिर हुई है। तो हम ये जाहिर करने के लिए आपके पास आए हैं। फिर आप भविष्य में कभी भी दोष नहीं देना कि हमको तो कोई संदेश देने के लिए और कोई ये क्यामत संबंधी कोई संदेश बताने के लिए आए भी नहीं थे। तो वहाँ तीन दिनों तक मुफ्ती अब्दुल्ला अब्दुल रहमान के साथ लालदासी कुरान पर चर्चा करते रहे और आदेश देते रहे, लेकिन वहाँ कोई उसके अंदर कोई बदलाव नहीं देखा, उसने कोई उसके अंदर कोई पहचान नहीं देखी, उसने स्वीकार नहीं किया। यहाँ नारायण दासी श्री जी के लिखे हुए पत्र को, क्योंकि श्री जी मूल स्वरूप को पता लग गया कि शेख इस्लाम काजी सरातोरा के ऐसे लोग हैं और वहाँ आसपास के दरबारी लोग भी हत्याचारी और क्रूर है। तो चलो मैं एक पत्र के माध्यम से, नारायण दास जी के माध्यम से लालदास जी को सबको बुला लो। तो यहाँ नारायण दास जी श्री जी के लिखे हुए पत्र लेकर आते हैं और लालदास जी के हाथ में देते हैं और लालदास जी को पत्र में लिखा हुआ था कि वहाँ तुम पानी भी ना पीजियो, बस ये पत्र पढ़ते ही तुम तुरंत ही निकल जाओ। तो लालदास जी को भी पता चल गया कि राज जी का आदेश आ गया कि चलो वहाँ से चल देना ही अच्छा है, शीघ्र राज जी ने बुलाया है। तो ये सरातोरा से बंधे हुए मुसलमान लोगों पर कोई असर नहीं हुई। तो वहाँ से सुंदर शाह जी शेख इस्लाम काजी से धामधनी ने आदेश दे दिया कि तुम निकल जाओ। तो वहाँ से लालदासी और नूर मोहम्मद सब निकल गए। अंतिम में राजी ने बताया, तब शुक्राना राज का बड़ा जो देखा इत, काल के मुख से काट के राखे पना में साबित। तब श्री लालदासी ने धामधनी ने लालदासी ऊपर, तब श्री लालदासी ऊपर धामधनी ने कैसे पल पल मेहर बरसाई, पल पल मेहर का अनुभव करवाया, क्योंकि शेख इस्लाम काजी के दिल में तो पाप भर गया था कि आज लालदासी को तो मार देना ही है, लेकिन धामधनी की नज़र वहाँ पल पल बरस रही थी। उसने अपने कबाई तले अपनी छत्र छाया में ले लिया। महामती कहे मोमिनो ए बीतक बुढ़ानपुर, अब कहो आकोट की राखे पना में जो कर। श्री महामती जी कहते हैं कि हे सुंदर साथ जी, आपने अभी बुढ़ानपुर का घटनाक्रम सुना, अब मैं आकोट के उस वृत्तांत का वर्णन करने जा रहा हूँ, तुम आगे से सुनिए, क्योंकि राज जी ने इस प्रकरण के माध्यम से कैसे आपको पनाह तले, कैसे मेहर तले रखा। और सुंदर साथ जी, हम आकोट की बीतक देखेंगे। आकोट की बीतक, बुढ़ानपुर से आकोट तहाँ रहे महीने चार, खबर लई सब साथ की करने लगे विचार। श्री जी बुढ़ानपुर से आकोट आए और वहाँ चार महीने बीत गए और वहाँ से आके श्री जी ने सब सुंदर साथ की खबर भी ली। वहाँ से आके श्री जी ने सब सुंदर साथ की खबर भी ली और जो सब दिलों के अंदर, क्योंकि इतना कष्ट कशाला दुख सहन करना पड़ा, तो किस कोई कोई सुंदर साथ के अंदर भ्रांतियाँ संशय भी पैदा हुए थे, तो श्री जी ने आकोट आके सबके संशय दूर किए, भ्रांतियाँ दूर की और आगे जागनी का कार्य अपने सिर पर ले लिया, उत्तरदायित्व अपने सिर पर ले लिया। और वहाँ श्री जी एक फतू अल्लाह पर, औरंगाबाद में रहने वाले फतू अल्लाह पर एक पत्र लिखा। किस संबंधी? कुरान के कुछ प्रश्न संबंधी फतू अल्लाह पर एक पत्र लिखा। और क्या लिखा उस पत्र में? धामधनी इस पत्र की विगत बता रहे हैं और फतू अल्लाह की वास्तविकता को दर्शाते हुए लिखा कि हे फतू अल्लाह, तू शरीयत को समर्थन मुझसे लड़ने के लिए तैयार भी हो गए थे। जो तू तैयार हो जाने के बाद फिर तेरा मन बदल गया, तभी तूने स्वीकार कर लिया होता ने, तो आज हकीकत और मार्फत की राह पाकर और कितने लोग मोहम्मद साहिब के दर्शाए हुए मार्ग पर सच्चे इस्लाम के मार्ग के अनुयायी बन सकते थे, लेकिन हे फतू अल्लाह, तूने बीच में बाधाएं डाल दी। और भी आगे धामधनी ने बताया कि सब लोग ये सच्चे इस्लाम को ग्रहण करने वाले थे, तैयार भी थे, लेकिन सबको तुमने राह से भटका दिया। तो आज मैं तुमको एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ, क्या ये आगे धामधनी बता रहे, बता रहे हैं कि अब मैं तुमको कुछ प्रश्न ले लिखकर भेज रहा हूँ, तुम उनका उत्तर अवश्य दे देना, क्योंकि तुम बहुत बड़े ज्ञानी होने, तो मेरे को इस प्रश्न संबंधी उत्तर आप अवश्य दीजिए। क्या प्रश्न है ये धामधनी आगे बताएंगे कि हम दीन इस्लाम को ग्रहण करने के लिए हम लाखों Hindu परिवार हम दीन इस्लाम को ग्रहण करने के लिए लाखों Hindu परिवार तैयार है, लेकिन तू हमको सच्चा मुसलमान बनाने के लिए, तू हमको सच्चा मुसलमान बनाने के लिए तो तैयार हो जा। और इतना नहीं, आगे भी बताया कि तुम मोहम्मद साहेब द्वारा दर्शाए हुई इस्लाम में भी हम शामिल होना चाहते हैं, लेकिन इतना नहीं, तू हम जब सच्चाई ये सत्य राह बताएगा तब तो, तो हम तुम्हारे गुलाम बनने के लिए भी तैयार है। इतना नहीं, तेरी सारी बातों को समझने के लिए भी हम तैयार है। तुम हम कुरान की हकीकत और मार्फत के बारे में भी समझाओ, उसी के अनुसार हम आपके साथ सम्मिलित होगे, शामिल होगे। और आगे भी फतू अल्लाह को श्री जी ने क्या बताया कि तुम मेरे इन, इन प्रश्नों का उत्तर दो, जब तक उत्तर नहीं दे पाओगे ने तब तक तुम्हारे लिए खाना पीना भी हराम है। क्या बताया? खाना पीना भी हराम है और कोई काम करना भी नहीं है। ये श्री जी ने पत्र के माध्यम से बताया। और आगे भी बताया कि हम लाखों Hindu परिवार एक सच्चे दिन इस्लाम के अंदर शामिल होने के लिए तैयार है, लेकिन तुम भी इस संसार के इन मायावी कामों को छोड़कर एक दिन इस्लाम का एक नेक बंदे मोमिन का क्या काम होता है, यही काम तुम भी अपने हाथ में ले लो। ये माया में क्यों उलझ पड़े हो? दावा तो मोमिनों का लिया है, लेकिन उलझ पड़े हो माया के अंदर। और आगे भी श्री जी ने सुंदर सा जी क्या क्या प्रश्न पूछे, एक एक चौपाई के माध्यम से धामधनी हमको आगे जाहिर कर रहे कि जो तुम अपने को मोमिन मानते हो ने और गैर मुसलमान को काफिर मानते हो ने, तो मैं आपको आगे प्रश्न करने जा रहा हूँ कि कुरान के अंदर जो नाजी फिरक के एक नारी और एक नाजी, तुम किस स्वयं को अपने तो मानते हो, लेकिन मेरे को ये आशय बताओ कि इसमें से तुम कौन से हो। और आगे भी दूसरा पूछा कि मोहम्मद साहेब ने परमधाम से बारह हजार रूहों का जो वर्णन किया है, तो स्वयं तुम उनमें अपने को मानते हो, तो मुझे भी सावचेत करो कि उनमें से तुम कौन से हो। और आगे भी बताया कि कुरान के अमेत सालून में जो रूहों की महिमा लिखी गई है, उसमें भी कहा गया है कि उन उनके अंदर जैसा कोई भी उनकी बराबरी कोई भी नहीं कर सकता, तो उन प्रश्नों का भी तुम मुझे उत्तर दो। और आगे भी बताया कि मोमिन अर्श आजिम चौथे आसमान से इस नश्वर जगत में आई है, यदि तुम अपने को मोमिन मानते हो तो मेरे इन प्रश्नों का तुम उत्तर दो।
और भी आगे सुंदर साथ जी बताया कि ईसाइयों के ग्रंथ बाइबल में, ईसाइयों के ग्रंथ बाइबल में भी परमधाम का सांकेतिक वर्णन किया गया है। यदि तुम स्वयं को परमधाम का जो वासी मानते हो तो मुझको उनकी पहचान करवाओ। और कुरान में भी हिंदुओं यहूदियों की जो महिमा लिखी हुई है, ये भी बताया है कि मोहम्मद साहेब आखिरुल मेहंदी के रूप में सबका स्वामित्व करेंगे। तो उनमें से भी तुम मुझे ये बताने का कष्ट करो कि बनी इसराइल अर्थात श्री जी के अनुयायी की गरिमा सबसे अधिक है, तो उसमें से तुम कौन से हो, ये मेरे को हे फतू अल्लाह तुम बताओ। यदि तुम स्वयं अपने को मानते हो कि मैं बनी इसराइल की पहचान कर ली है, क्यामत के सातों निशान की बनी इसराइल में जाहिर, मतलब बनी इसराइल कौन है? ये Prannath जी और Prannath जी के अनुयायी। तो यहाँ ये बत-, पूछा कि हे फतू अल्लाह, तुम क्या बनी इसराइल यहूदियों में से हो? तो ये भी मेरे को जवाब दो। और श्री प्राणनाथ जी ने ऐसे कुरान संबंधित, ऐसे कुरान संबंधित कई प्रश्न फतू अल्लाह को औरंगाबाद भेजे और एक पत्र हिदायत, हिदायत अल्लाह के नाम पर भी भेजा, एक पत्र अमानत खान दीवान पर भी भेजा और एक बहादुर खान के नाम पर भी भेजा। और उसी के बाद सुंदर साथ जी वो संसार के कर्मकांडी मुसलमान शरीयत को मानने वाले जो औरंगजेब बादशाह के प्रमुख अधिकारी लोगों को भी हमने संदेश भेजा था, और यहाँ श्री प्राणनाथ जी ने ये भावसी हाड़ा के कई अधिकारी लोगों को भी संदेश दिया। लेकिन ये लोग बेचारे संसार के जीव सृष्टि के जीव भला कैसे हकीकत और मार्फत की पहचान कर सकते। तो ये प्रसंग यहाँ तक पूर्ण हुआ। और आगे दूसरे प्रसंग में यहाँ अवल खान, कल हमने उदयपुर के प्रसंग में सुना था, क्या सुना था? अवल खान जब घोड़े पर सवार होकर आया था और अपने पर चाबुक मार रहा था और अपने को सजा दे रहा था कि हादी, ये हादी आज इतने समय से यहाँ आए हैं और हे अवल खां, अवल खां अपनी रूह को कह रहा है, अपने जीव को, कि तूने अभी तक ये हादी की पहचान नहीं की, और अपने पर चाबुक से मारने लगा। तो सुंदर साथ जी, हम इस प्रसंग से ये प्रबोध ले, ये सीख ले कि हमने कभी भी इतने समय से वाणी पढ़ रहे, क्या हमने कोई बात नहीं समझी होगी, कई बार कई बार आत्मसात भी नहीं की होगी। क्या हमने कभी भी इस बात पर चिंतन किया, स्वाध्याय किया? क्या हमने अपने को कभी भी कोसा?
अपने को सजा दी। तो यहाँ अवल खान का प्रसंग यहाँ आता है कि आकोट में आके अवल खान भी श्री जी को मिलते हैं और क्या कहते हैं कि हे धनी, बस मैं अब आपसे एक पल के लिए भी अलग होना नहीं चाहता हूँ। तब परवरदिगार अल्लाह ताला कि जिसने पहचान कर ली है सुंदर साथ जी, वो माया में कैसे रह सकता है। धाम धनी ने उसको प्रेममयी मार्ग दर्शाते हुए सांत्वना दी कि अवल खां, तू ऐसा कर, तेरे पर मैं वरद हस्त रखता हूँ, तेरे पर कोई माया का प्रभाव नहीं पड़ेगा। तू ऐसा कर, थोड़े दिनों के लिए, थोड़े समय के लिए तेरे भाइयों के साथ, परिवार के साथ रह ले, पर आगे भविष्य में थोड़े टाइम के अंदर ही हम पद्मावतीपुरी धाम नदी किलकिला तीर पे उत्तर परमहंस आए। जब नदी किलकिला तीर पर, मतलब बुंदेलखंड में पद्मावतीपुरी धाम में जब हमारा जागनी का झंडा हम गाड़ेंगे, हम एक जगह जब हमारी जागनी की लीला शुरू होगी तब मैं आपको बुलाऊंगा और वहाँ हम सब एक साथ लीला करेंगे। तब मैं तेरे को अवश्य बुला लूँगा, क्योंकि मेरे को पता है कि तुम मेरे बिना अलग नहीं रह पाएगा। तेरे को दुख भी हो रहा है, मैं भी सहन नहीं कर पाता। परम धाम की तुम आत्मा हो, तुम सच्चे वीर हो, धीर हो, लेकिन तुम ऐसे करो, कुछ समय के लिए, थोड़े दिनों के लिए अपने भाई के पास रह लो, गुजारा कर लो। फिर आगे जागनी का कार्य बहुत तेजी से जोर शोर से फैलने वाला है, तब तुमको मैं बुला लूँगा। हमारा सबका घर तो मूल परम धाम है, तुम हमारे साथ ही परम धाम में युगल स्वरूप के चरण कमल में बैठे हो। ऐसी सांत्वना किसने दी? श्री जी ने। किसको दी? <clears throat> अवल खान को। फिर बीच में एक पाठक चौधरी, कहाँ का? आकोट का एक चौधरी भी वहाँ मिलते हैं श्री जी को और सांसारिक गुरु की तरह श्री जी की वो पहचान करते हैं। तो इस पहचान के आधार पर अपने घर वो बुलाते हैं और अपने घर बुला के तीन चार दिन तक भोजन प्रसाद प्रीति भोज का उत्सव चलता रहता है। और उसी के बाद एक प्रसंग और जुड़ता है। उताए एक ब्राह्मण सुनने को चर्चा, परगने बराड़ के हाकिम का गुना गुमास्ता। वहाँ एक बार श्री जी की चर्चा सुनने के लिए वहाँ एक बार श्री जी की चर्चा सुनने के लिए एक ब्राह्मण आया। बराड़ परगने के अधिकारी का एक सेवक था। उसने श्री जी के मुख से कबीर के बीजक ग्रंथ पर चर्चा सुनी। जैसे ही उसने चर्चा सुनी तो दिल को इतनी स्पर्श कर गई और अक्षरधाम का पूर्ण ज्ञान उसको प्राप्त हो गया और उसको ऐसा अनुभव होने लगा कि मेरी आत्मा अक्षरधाम में विचरण करने लगी है। और क्या हुआ, वो अपने शरीर की शुद्धि को भी भूल गए। कौन? सुखदेव ब्राह्मण। सुंदर सा जी, सुखदेव ब्राह्मण को जो शरीर की शुद्धि भी ना रही और अभी तो चर्चा श्री जी ने शुरू की बीजक ग्रंथ पे, तभी इस स्तर पर अवस्था प्राप्त कर ली। तो इस प्रसंग से क्या सीख लेनी है आप? ये प्रसंग जब तक पूर्ण न हो तब तक इस बात पर चिंतन करिए, मनन करिए। अपनी शरीर की शुद्धि ना रही, वह अपने को पूर्णतया भूल गया, अपने शरीर को वो भूल गया। उसकी दृष्टि अक्षरधाम अखंड धाम में विचरण करने लगी और उसके मुख से बस सिर्फ तू ही तू, तू ही तू, तू ही तू, बस यही निकलने लगा। जैसे एक कपड़ा जब हम बुनते ने, उसी समय जुलाहे का करदा आता फिर जाता, आता फिर जाता, उसी तरह वो भी फिर घर में वापस जाता था, लेकिन वहाँ सुख चैन से शांति से नहीं रह पाता था। फिर यहाँ श्री जी के पास आता था, फिर जाता था, लेकिन आके बस सिर्फ इतना ही बोलता था, क्योंकि श्री जी के बिना वो एक पल भी नहीं रह पाता था। तो क्या बोलता था कि तू ही तू, बस तू ही तू, मैं तुम्हारे दर्शन के लिए बस चाहत रखता हूँ, मेरे को आपसे एक पल जुदा नहीं होना है। किसको कहते थे? श्री जी को, बस अंदर। और उसको कोई बात कही जाती थी ना सुंदर साथ जी, तो उसको सुनाई भी नहीं देती थी, क्योंकि वो अपनी शुद्धि खो बैठा था। वो किस में डूब गया था? श्री जी के अंदर, अखंड धाम के अंदर। श्री जी के अंदर क्या सुख भरा हुआ है? अखंड धाम का तो है, महामती के धाम दिल में अखंड योग माया ब्रह्मांड या परम धाम की संपूर्ण निधि आठ सागरों के साथ परम धाम की हकीकत का सुख उस दिल में तो भरा हुआ है। तो यहाँ सुखदेव ब्राह्मण भी श्री जी के अंदर वो सुख को चाहता था और उसकी शुद्धि वैसे ही वो खो बैठा था। कैसे? कि श्री जी के अंदर पूर्ण पूर्ण रूप से डूब गया था और अपना मस्तिष्क कभी काम नहीं करता था, बस मुख से केवल यही निकलता था, बस तू ही तू, हम सब परम धाम से आए हैं। और उसको चर्चा करके समझाने का भी और सुंदर साथ प्रयास करते थे, लेकिन तो भी वो दूसरी चर्चा अपने तन दिमाग में धारण नहीं करता था, अपने चित्त में नहीं लेता था। बस उसी के अंदर एक ही चलता था कि तू ही तू, तू ही तू, तू ही तू। और बस पूरा दिन श्री Prannath जी के पीछे पागल था, श्री Prannath जी के पीछे दीवाना था। तो एक दिन श्री जी दंत धावन के काज, एक दिन श्री जी दंत धावन के काज जब एक नदी के किनारे, सामने किनारे आए और वहाँ जब दंत धावन कर रहे थे, तब उसी सामने किनारे ये सुखदेव ब्राह्मण खड़ा था। उसने श्री जी को देख लिया तो कपड़े समेत वो नदी के बीच में गिर पड़ा। उसकी पाग भी कैसे सिर से उतरकर नदी में तैरने लगी और अपनी शरीर की भी शुद्धि नहीं रही। तो सुंदर साथ जो आसपास में खड़े थे उसने देख लिया। क्या देख लिया कि अरे ये सुखदेव तो नदी में चला गया है। तो जल्दी से दौड़कर नदी में छलांग लगाकर उसको बाहर निकाला, कपड़ा उसका निकाला और दूसरा पहनाया और वो सुखाया। और उसको सुधि भी नहीं थी कि मेरे शरीर पर ये क्या हो रहा है। सुंदर साथ जी देखिए, अक्षरधाम का अंकुर, बेहद का अंकुर, हमने तो परम धाम की ब्रह्म सृष्टि का दावा लिया है। हमारे जीव का स्तर, हमारे जीव का स्तर कहाँ तक का है, आप अपने को पूछ लीजिए। यहाँ भोजन के लिए पूछा गया, जब बाहर निकाले, कपड़े पहनाए, बाद में पूछा गया तो उसको सुधि नहीं थी, उसको कुछ मालूम ही नहीं था कि मैं कितने दिनों से नहीं खाया है। पूछा गया लेकिन उसने जवाब नहीं दिया। आसपास में और लो-, लोग खड़े थे, उसने बोला कि हमको पक्का पता विश्वास है कि उसने तीन दिन से नहीं खाया है। सुनिए सुंदर साथ जी, Prannath जी की चर्चा में इतना गलित गात हो गया है। हम तो दो घंटे के लिए चर्चा सुनने के लिए बैठते तो भी इधर उधर, फिर बाहर जाए, फिर अंदर आए, एक एक प्रसंग क्या सीखापन दे रहा है। इस तरह धामधनी ने क्या किया आगे कि उसकी सुरता जो अक्षरधाम में लग गई थी वहां से हटा लिया, लेकिन तो भी वो घर वापस नहीं जा रहा है। फिर उसके भाइयों को बुलाया गया और वो भाइयों उसको डोली में बिठाकर अपने घर ले गए। तो सुंदर साथ जी, वो सुखदेव ब्राह्मण था, उदयपुर का रहने वाला, और अपनी आत्मा उसने धनी के चरणों में सौंप दी। अंकुर था कहाँ तक का? अखंड योगमाया ब्रह्मांड तक का, ईश्वरी सृष्टि का, उतने माफक उसने सुख लिया। पुनः वहाँ सुंदर साथ जी, ये प्रसंग सुखदेव ब्राह्मण का जो हमने सुना ये बहुत कुछ हमको राज्य के ध्यान में डुबोने के लिए, युगल स्वरूप के ध्यान में डुबोने के लिए, ये वाणी के चिंतन में डुबोने के लिए, ये वाणी के मंथन स्वाध्याय में डुबोने के लिए ये प्रसंग बहुत कुछ कहता है। पुनः वहाँ से चलकर श्री जी कारपस्तानी आते हैं और वहाँ पर दत्ता, दगड़ा और अमरा जी ये सब श्री जी की चर्चा सुनते हैं और वहाँ सब सबको श्री जी सुख देते हैं। सबको श्री जी पर विश्वास आ गया और सबको बहुत सुख मिला। और इससे आगे सुंदर साथ जी हम एलचपुर पहुँचते हैं। कारपस्तानी से कहाँ पहुँचते हैं? एलचपुर। एलचपुर में एक किसान रहता था, उसके वहाँ जवारी की पैदावार बहुत ही उसी समय हुई थी। तो उसने श्री जी को क्या बोला कि हे श्री जी, तुम सुंदर साथ को लेकर यहाँ आ जाओ और मेरी बहुत ही सेवा करने की भावना है, मेरी बहुत ही सेवा करने की इच्छा है, तो तुम मेरे घर पे आओ। तो वो किसान अपने घर पे सब सुंदर साथ श्री जी को लेके गए। वहाँ तीन चार दिन तक पूरा भाव से, पूरा प्रेम से सुंदर साथ को भोजन प्रसाद की सेवा की और ऐसे उत्सव मनाए। और वहाँ से श्री जी Prannath जी चल पड़े एलचपुर से। तो रास्ते में कोई फकीर मिलते हैं, कबीर की साखिया पर चर्चा भी होती है। और वहाँ से श्री जी फिर एलच एलचपुर से आगे जब रास्ते में चल रहे हैं तब एक राम टेकरी के राजा भी मिलते हैं। लेकिन श्री जी की बात को उसने इतनी गहराई से नहीं ली क्योंकि उसके अंदर कोई अंकुर नहीं था। तो श्री जी वहाँ से एलचपुर से निकलकर देवगढ़ आते हैं और देवगढ़ से चलकर कई दिनों में पड़ाव रास्ते में करते हुए सुंदर साथ सहित श्री जी रामनगर पहुँचते हैं। और रामनगर में सुंदर साथ जी जागनी का जो कार्य है ना, ये बहुत अधिक चलता है। रामनगर में बहुत से सुंदर साथ की जागनी होती है और कई सुंदर साथ Nijanand संप्रदाय में शामिल होते हैं, तारतम ज्ञान ग्रहण करते हैं। उसी समय श्री जी के लिए एक सफ़ेद घोड़ा, एक सफ़ेद घोड़ा सेवा के लिए हमेशा तत्पर रहता था, रखा गया था। तो Prannath जी धाम के धनी इस घोड़े पर सवार होकर सुंदर साथ के साथ पैदल भी कई बार चलते थे और घोड़े पर सवार होकर भी आगे जागनी कार्य में निकले। और रास्ते में सुंदर साथ जी, सुंदर साथ सब अपने अपने पास झोलियाँ रखते थे और झोलिया में आसपास में, ग्राम में, शहर में, नगरों में भिक्षा मांगकर झोलियों में एकत्रित करते थे और सबकी भिक्षा वहाँ एकत्रित होती थी। और सुंदर सा जी और आगे कहूँ ने तो सुंदर साथ ने जो फकीरी वेश धारण किया था, किस बल पर? यहाँ बताया, तप, त्याग, तेज तेज और अंदर जो शील, संतोष, करुणा, धैर्य और जो धामधनी का अनंत प्रेम, ये सब जो गुण उसके अंदर था। और ये मोमिनों ने जो फकीरी वैरागी वेश सफेद वस्त्र धारण किए थे, तो ये जब रास्ते में जोलियों में टुकड़े भी मांगते जा रहे तो ये शोभा कितनी अनुपम होगी, कितनी अलौकिक होगी। तो ये संसार के जीव भला कैसे उसको समझ पाते। रास्ते में चलते समय कई लोगों के साथ झगड़ा और विवाद भी होते गए, लेकिन धामधनी ने क्या किया, उस स्वरूप की पहचान दे दी थी तो सुंदर साथ को कोई दुख कोई कष्ट नहीं होता था। और अंतिम रामनगर आए पहुंचे, रहे केतकी पर ता स्थल बनाए के गणेश महंत के बराबर। श्री जी एलचपुर से निकले देवगढ़, देवगढ़ से रास्ते में पड़ाव करते करते यहाँ क्या पहुंच गए, रामनगर। और रामनगर आके केतकी नदी के किनारे, तो केतकी नदी के किनारे गणेश महंत, गणेश जी का जो आश्रम था, महंत गणेश जी का जो आश्रम था, उसी के पास ही श्री जी और सब सुंदर साथ को ठहरने की व्यवस्था की गई और वहाँ एक स्थान भी बनाया गया। और वहाँ रामनगर के अंदर और आगे भी कई सुंदर साथ Nijanand की सच्ची राह पर चल पड़े थे। कई सुंदर साथ ने तारतम ज्ञान ग्रहण कर लिया था। और यहाँ बीच में बहुत से सुंदर साथ का नाम है, तो ये नाम सुंदर साथ जी अब भी न लेते हुए आप सब सुंदर साथ इस नाम का मैं सिर्फ बस एक चौपाई में जोड़ दिया कि वहाँ बहुत ही सुंदर साथ आहेड़ का हो, रामनगर का हो या देवगढ़ का हो, एलचपुर का हो, ये सब सुंदर साथ Nijanand संप्रदाय में शामिल होते हैं और तारतम ज्ञान ग्रहण करते हैं। और अंतिम धामधनी कल रामनगर की लीला कैसे घटित होगी, क्या क्या घटनाक्रम घटित होंगे, ये धामधनी कल बताएंगे। तो आज हम इस चौपाई को दोहराएंगे। महामती कहे ये मोमिनो, कही रामनगर की तुम, और आगे अजू बहुत है।
कहो हक के हुकम, कहो हक के हुकम। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम। सुंदर साजी प्रणाम।